Hi friends, welcome to Kamla's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल, बहुत ही मज़ेदार सी मैगी मसाला नूडल्स की रेसिपी लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, मैगी मसाला सबको बहुत पसंद होता है, चाहे बच्चे हो या फिर बड़े हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी सिंपल सी रेसिपी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले कढ़ाई के अंदर डाल देंगे तेल, भी डाल सकते हो। उसके बाद में आधी छोटी चम्मच राई दाना डाल देंगे। राई दाने का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, आप चाहो तो जीरा भी डाल सकते हो। तो बस राई दाने को थोड़ा सा चटकने देते हैं। उसके बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे कटे हुए दो से तीन प्याज और दो से तीन कटी हुई हरी मिर्ची भी डाल देंगे साथ में ही, और कर लेंगे दोनों चीज़ों को अच्छे से फ्राई। फ्रेंड्स, मैगी मसाला सबको बहुत पसंद होता है नूडल्स, और सबका बहुत मन करता है। तो मैगी भी बहुत टाइप से बनती है, एक तो सिंपल मैगी बनती है और एक इस तरीके से तड़के वाली मैगी बनती है जो काफ़ी अच्छी लगती है, सबको बहुत अच्छी लगती है। लेकिन बनाने में सिर्फ तीन से चार मिनट लगते हैं, लेकिन खाने में फ्रेंड्स इतनी अच्छी बनती है, बहुत अच्छी, जो सबको खूब पसंद आती है। तो बस हमने यहाँ पे प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची तीनों चीज़ों को थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। उसके बाद में मसालों में दो पिंच के करीब हल्दी पाउडर, ताकि मैगी का जो कलर है वो अच्छा आ जाए, और थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे, क्योंकि जो मैगी मसाला होता है ना, जो मैगी के पाउच के अंदर आता है, उसमें भी सभी चीज़ें अवेलेबल है। लेकिन हम यहाँ पे थोड़ा सा मैगी को स्पाइसी बनाने के लिए मैंने ऊपर से थोड़े मसाले भी डाले हैं। दो पिंच के करीब लाल मिर्ची पाउडर डालने के बाद में सभी मसालों को गैस का फ्लेम कम करते हुए मिक्स कर देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा कलर भी आ चुका है। प्याज को हमें यहाँ पे बिल्कुल गलाना नहीं है। तो बस अब हमें डालना है इसके अंदर मैगी मसाला। तो आप जितने मैगी के पाउच बना रहे हो, मैगी के पैकेट बना रहे हो, उतने ही पाउच आप इसके अंदर मैगी मसाला डाल दीजिए। तो मैं यहाँ पे दो पैकेट बना रही हूँ, तो मैंने दो पाउच मैगी मसाला डाल दिया है, उसको भी अच्छे से मिक्स कर दिया। फ्रेंड्स, मैगी मसाले का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, जो सबको काफ़ी पसंद होता है, और मैगी इसके बिना अधूरी रहती है। तो बस हमने यहाँ पे इसके अंदर डायरेक्ट पानी डाल दिया है। मैं यहाँ पे बिना टाइम वेस्ट किए हुए, बिना थोड़ी सी मेहनत में ही बहुत ही शानदार मैगी बनाने वाली हूँ। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहे और देखना किस तरीके से मैगी बनाई है। और अगर आप इस तरीके से बनाते हो ना, तो इस बात का दावा करती हूँ आपकी मैगी भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। पानी मैंने यहाँ पे हिसाब से डाल दिया है, जैसे कि इतना पानी हमें डालना है कि मैगी इसके अंदर अच्छे से डूब जाए। तो बस हमने यहाँ पे पानी डाल के और पानी में अच्छे से उबाल आने देते हैं, और उसके बाद में हम इसके अंदर मैगी डाल देते हैं। तो मैगी के हम छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे ताकि खाने में आसानी रहे बच्चों के भी। तो बस ये देखिए, पानी में अच्छे से उबाल आने के बाद में हम इसके अंदर मैगी डाल दी है, दो पैकेट, और इसको कर देंगे अच्छे तरीके से मिक्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही शानदार तरीका है बनाने का मैगी। तो जब भी आप magginudals बनाओ ना, तो आप इसी तरीके से बनाना, बहुत अच्छी मैगी बनेगी आपकी, बहुत ही शानदार सी। तो ये देखिए, मैगी को पकने देना है, गैस का फ्लेम हाई भी रख सकती हो आप यहाँ पे। और ये मैंने ऊपर से डाल दिए हैं हरे प्याज, जो हमारी मैगी में जो फ्लेवर होता है उसमें चार चांद लगा देगा।
बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहो तो हरा धनिया भी यहाँ पे डाल सकते हो, बट हरा धनिया मैं बाद में डालूँगी। तो मैंने इसके ऊपर लगाया ढक्कन, दो मिनट तक पकने देते हैं। दो मिनट के बाद में ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी शानदार हमारी maggi का कलर भी आ चुका है और बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही है। और फ्रेंड्स जैसी दिखाई दे रही है ना, उससे कहीं ज़्यादा अच्छी खाने में बनी है ये। आप एक बार इस मैगी मसाला नूडल्स को ज़रूर ट्राई करना। ऊपर से डाल देंगे हरे धनिया की थोड़ी सी पत्तियाँ, जो हमारी maggi में बहुत अच्छा फ्लेवर ला देगी। कर देंगे इसको भी अच्छे तरीके से मिक्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कितनी शानदार maggi बनी है। आप एक बार इस maggi को ज़रूर ट्राई करना। गर्मा गर्म maggi बहुत अच्छी लगती है। सर्दियों के मौसम में कुछ ज़्यादा ही चटपटा खाने का मन करता है, तो अगर गर्मा गर्म maggi मिल जाए ना तो इसके आगे सब कुछ फैल हो जाता है। बहुत अच्छी बनती है maggi. तो ये देखिए मैंने ऊपर से थोड़े से जो हरा प्याज होता है ना वो और डाल दिया है और थोड़ा सा डाल दिया है हरा धनिया। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी और चटपटी सी maggi बनके तैयार हो चुकी है। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है, दिखने में ही कितनी शानदार लग रही है और फ्रेंड्स खाने में यकीन मानिए बहुत अच्छी बनी है ये। तो जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन करे तो फटाफट से किचन में जाइए और इस तरीके से maggi बनाइए। बहुत ही आसान सा तरीका आपके साथ शेयर किया है और हर कभी बना सकते हो आप। जैसे घर की चीज़ों से प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची हमारे घर में हर टाइम अवेलेबल होते हैं तो हम बना सकते हैं। बहुत अच्छी बनती है, खास करके बच्चों को बहुत पसंद आती है, तो आप छोटे छोटे बच्चे भी बना सकते हैं ये। तो बस अब हमें maggi बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। तो अगर आपका मन कर रहा है तो फटाफट किचन में जाइए, बनाइए, खाइए, फैमिली को खिलाइए। तो ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि आने वाली हर वीडियो का एक नोटिफिकेशन, एक मैसेज आप तक पहुंच जाए। और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।